हेलो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले railway group D के बारे में तो दोस्तों बने रही है हमारे साथ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लिची का क्योंकि यहां पे आपको railway group D, ALP और technician के exam के लिए steady material मैं आपको provide करा रहा हूं और important question भी आपके लिए ला रहा हूं जो exam में आ सकते हैं तो दोस्तों चलिए start करते हैं तो दोस्तों मैंने कल का एक वीडियो बनाया था जिसमें जिनका rrb group D का form reject हो गया था उनके लिए एक नए notice आई है जो कि सरकारी result.com पे आपको मिल जाएगी तो जैसे कि इसमें यह notice दी हुई है rrb group D re-upload photo only for rejected form तो मतलब क्या हुआ जिनके form reject हो गया है photo की बज़े से तो वो re-upload मतलब photo दुबारा upload कर सकते हैं आगे देख लेते हैं में क्लिक करके कि इसमें क्या आपसान आते हैं देखिए यह पूरा पेंच खुल गया और इसमें आपको करना क्या है कि लोग इन टू री अप्लोड फोटो के लिए यहां पे क्लिक करना है और आपने जिस भी जोन से बढ़ा है उसको आप चुन लीजिए जैसे कि इलावा जोन से यूपी के लिए इलावा जोन हो गया तो यहां पे यह पूर अबर आगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करिए का सेर कर दीजिए जगा और हमारे चनल को सब्सक्राइब कर दीजिए का